फालो और वेलकम फ्रेंट्स यह फॉरलूप की सीरीज का दूसरा वीडियो है और इसमें हम लोग नेम प्रिंट कराना सिखेंगे अभी तक हम लोग नहीं यह सिखा है कि किस प्रकार से हम नंबर्स को प्रिंट करा सकते हैं फॉरलूप तो मदब से तो यह चलिए नेम करवाएंगे एक बार लिख करके कैसे यह हुगा आए देखते हैं सब्सक्राइब पहले ब्लूजे को ओपन करना है हमें प्रोजेक्ट है हमारे पास उसको ओपन कर लेते हैं फॉरलूप के नाम से है फॉरलूप.java तो यह रहाए और यहां से इसको उपन कर लिए हमने यहा यहां पर हम i की value को print कर वा रहे हैं तो क्यों ना हम इसमें कोई नाम लिखें ठीक है और उसको print कर वाएं कैसे करेंगे यह आए देखते हैं यहां पर double into comma में मैं नाम लिखता हूँ जैसे मैं लिखता हूं computer and excel solution यहां पर लिखता हूं computer and excel solution और इसको यहां से कर दिया close अब देखिए इसमें फाइदा क्या है अब जैसे ही मैं इसको compile करवाँगा तो यह compile होगया program हमारा successfully अब हम इसको run करवाते हैं तो इसको यहां से मैं run करवा रहा हूं ठीक है यह देखिए यहां से मैंने इसको run करवाया तो यह देखिए computer and excel solution one two three four five five ten print हो कर आगया तो यह तरीक होगा six print होगा seven print होगा eight print होगा nine यानि कि five six seven eight और nine five ten print होगा यह ठीक है अगर हम यहां पर less than or equal to कर देते हैं तो यह six ten print होगा कैसे print होगा यह देखते हैं यहां से compile करवा है आप इसको run करवाता हूं यहां से देखिए इसको इसको मैंने करवा दिया run तो यहां पर देख सक यहां पर देख सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 time print होकर आ रहा है तो इस तरीके से हम name भी print करा सकते है according to our wish ठीक है अगर हमको इसको 8 time या 10 time या इससे अधिक बार print करवाना हो तो क्या करेंगे आप मैं आपको देखाता हूँ यहां पर इसके editor को मैं open करता हूँ और यह देख सकते हैं इसका editor open हो चुका है अब हमको यहां पर देखिए यह 5 से start किया हमने अब देखिए इसको मैं क्या करता हूँ यहां से 0 से start करता हूँ तो 0 फिर 1 फिर 2 फिर 3 4 5 6 7 8 9 10 यहां से अब इसको यहां से मैं करता हूँ रन करता हूँ ठीक है आई यह देखते हैं अब यहां पर देखिए यह 11 टाइम प्रिंट हो रहा है